अस्सलाम वालेकुम and welcome to Infotech computer ITC। मैं हूं शायान सिद्दीकी और आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं Photoshop का interface और वर्किंग एरिया और उसकी कुछ सेटिंग्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी, जब आप लोग अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप के अंदर Photoshop इंस्टॉल कर लेंगे 2022 वर्जन या उससे कम का भी चलेगा, आप लोग उस पर भी वर्किंग कर सकते हैं इजीली, ठीक है। तो आपके पास कुछ इस तरीके की स्क्रीन आ जाएगी, यहाँ पर लिखा होगा वेलकम टू Photoshop और यहाँ पे कुछ आपके रिसेंट डॉक्यूमेंट्स आ रहे होंगे जो कि आपने फर्दर किसी भी वर्जन पे Photoshop के बनाए थे या इसी वर्जन पे या इससे ओल्ड वर्जन पे जिस पे आप काम करते थे, ठीक है। और अगर आप यहाँ आ जाओ तो आपको यहाँ पर कुछ व्यूज़ मिल जाएंगे कि आपके पास जो ये रिसेंट डॉक्यूमेंट्स हैं किस तरह से आने चाहिए। ये आप इन्हें सेट कर सकते हो, फ़िल्टर आउट करवा सकते हो आप अपने डॉक्यूमेंट को, किसी भी डॉक्यूमेंट को आप ढूंढना चाहो यहाँ पर उसका नाम लिख दो और वो आ जाएगा आपके सामने, ठीक है। इसके अलावा अगर आप उन्हें सॉर्ट करना चाहो, रिसेंट, नेम, साइज़, काइंड, तो आप यहाँ से उनको सॉर्ट बाय कर सकते हो by the help of these options. अच्छा, अगर हम यहाँ पर आ जाएं तो यहाँ पर होम में हमें सबसे पहले ऑप्शन दिया हुआ है क्रिएट न्यू, कि अगर आप कोई डॉक्यूमेंट बनाना चाहते हैं तो आप क्रिएट कर सकते हैं न्यू पे, जो कि अभी हम लोग देखने वाले हैं। उसके बाद आपको ऑप्शन दिया हुआ है ओपन, कि अगर आपके पास ऑलरेडी कोई डॉक्यूमेंट सेव है Photoshop का और वो आप यहाँ पर ओपन करवाना चाह रहे हो तो आप इस पर क्लिक करो। ये आपको लोकेशन दे देगा जहाँ पर वो डॉक्यूमेंट सेव है, उसको लोकेट कर लो आप, यहाँ से सेलेक्ट करके उसको करवा दो ओपन और वो ओपन हो जाएगा, ठीक है। मैं सिंपल क्या कर रहा हूँ, मैं कर रहा हूँ यहाँ पर क्रिएट न्यू पे क्लिक। जैसे ही मैं क्रिएट न्यू पे क्लिक करता हूँ आपके पास कुछ इस तरीके का पैनल आ जाएगा। प्रीवियस ओल्ड वर्जन्स में कुछ इस तरीके का नहीं आता था, आपके पास छोटा सा आ, कुछ पैनल आता था। प्रॉपर्टीज़ तकरीबन यही सेम थी लेकिन वो बहुत कंबाइन मर्ज हुई हुई थी, ठीक है। यहाँ पर हर चीज़ आपको सेपरेट इंडिविजुअल अलग अलग देखने को मिल रही होगी। सबसे पहले अगर आप यहाँ पर आ जाओ तो यहाँ पर आपके पास रिसेंट एक टैब दी हुई है आपको, जो आपने यहाँ पर डॉक्यूमेंट अभी बनाए होंगे या क्रिएट किए होंगे, साइजेस लिए होंगे, वर्किंग की होगी, वो आपको यहाँ पर रिसेंट में दिख रहे होंगे, ठीक है। इसके अलावा अगर कुछ आपने डॉक्यूमेंट साइजेस बना के सेव किए होंगे वो आ रहे होंगे यहाँ पे। अब उन वो सेव कैसे होंगे या किस तरह से होंगे वो अभी हम देखने वाले हैं। इसके अलावा अगर आप फ़ोटो से रिलेटेड कुछ बनाना चाहते हो तो यहाँ पर आपको एडोबी ने प्रीसेट्स उसके कुछ दिए हुए हैं, आप यहाँ से कोई भी प्रीसेट यूज़ करके अपना वर्क कर सकते हो। ऐसी प्रिंट से रिलेटेड आपको कुछ प्रीसेट्स मिल जाएंगे, आर्ट एंड इलस्ट्रेशन, किसी वेबसाइट के लिए कुछ आप बनाना चाह रहे हो तो आप यहाँ से उसका साइज़ ले सकते हो बना बनाया। किसी मोबाइल के लिए आप कुछ बनाना चाहे, कोई ऐप डिज़ाइन करना चाह रहे हो या कुछ भी, तो वो आप यहाँ से ले सकते हो, ठीक है। फिल्म एंड वीडियो के लिए भी आपको प्रीसेट्स मिल जाएंगे, जो भी आप बनाना चाहो, थंबनेल वगैरह, बैनर वगैरह, यूट्यूब वगैरह के लिए, तो आप यहाँ से वो ले सकते हो। सिंपल मैं आ जाता हूँ यहाँ से रिसेंट में। रिसेंट में आने के बाद यहाँ पर अगर मैं आ जाऊँ राइट साइड पे, तो यहाँ पर आपको दी हुई है प्रीसेट डिटेल। सबसे पहले आप जो प्रीसेट बना रहे हो उसका नाम क्या होना चाहिए। मैंने क्या करा, मैंने इसका नाम चेंज करके कर दिया यहाँ पे, लेट से मैंने इसको कर दिया interface. interface करने के बाद अब बारी आ जाती है आपके वर्किंग एरिया के साइज़ की, कि उसकी हाइट क्या होनी चाहिए और उसकी विड्थ क्या होनी चाहिए। देखें यहाँ पर साइज़ जो है वो बहुत ज़्यादा मैटर करता है आपके डॉक्यूमेंट के ऊपर। वो कैसे? वो ऐसे कि अगर लेट से आप कुछ भी बनाना चाह रहे हैं, वो आपने कोई भी चीज़ बना ली छोटी और आप चाह रहे हो नहीं यार इसको तो हमें बड़े साइज़ पे बनाना था, और वो छोटी चीज़ को अगर आप बड़ा करोगे तो वो पिक्सलेट होगी, वो अच्छा रिज़ल्ट नहीं देगी, क्योंकि हम लोग पढ़कर आए थे क्योंकि Photoshop किस पे काम करता है, रास्टर बेस, रास्टर पे काम करता है, रास्टर बेस सॉफ्टवेयर है, ठीक है। तो आपको एक्चुअल साइज़ पता होना चाहिए। जैसे अगर आप कोई वाउचर बना रहे हो, कोई पम्फलेट बना रहे हो या किसी वेबसाइट के लिए कुछ बना रहे हो या ऐप डिज़ाइन बना रहे हो, तो आपको एक्चुअल साइज़ पता होना चाहिए। फिर आप वो साइज़ यहाँ पर मेंशन करके यहाँ से उसको क्रिएट करके देन उस पर वर्किंग करोगे, ठीक है। ये हो गई डिज़ाइनिंग के बाद। अगर आप कुछ डिज़ाइन बना रहे हो तो आपको साइज़ पता होना चाहिए बिल्कुल। और अगर आप किसी फ़ोटो पे वर्किंग करना चाह रहे हो, photo editing करना चाह रहे हो, तो उसके लिए कोई साइज़ की नीड नहीं है, आप डायरेक्ट फ़ोटो ओपन करो और उस पर एडिटिंग वगैरह शुरू कर दो, जो कि हम फर्दर आगे की क्लासेस में देखने वाले हैं डेफिनेटली। अच्छा, इसके अलावा एक रिस्ट्रिक्शन और है, अगर आप लोग फ़ोटो एडिट कर रहे हैं लेकिन किसी स्क्रीन के लिए, किसी पार्टिकुलर साइज़ के लिए अगर आपको प्रिंट निकालना है तो उसके लिए भी आपको साइज़ चाहिए होगा। एग्जाम्पल के तौर पर आपको एक पोस्टर बनाना है और वो आपको लगाना है किसी भी दीवार पे, तो उस दीवार का साइज़ क्या होना चाहिए, कितने हाइट, कितनी हाइट होनी चाहिए, कितनी विड्थ होनी चाहिए, वो आप कैलकुलेट करोगे पहले और वो यहाँ पर आके आप मेंशन करोगे, देन फिर उस पर आप डिज़ाइनिंग करोगे। तो ये लाजमी याद रखिएगा। सिंपल मैं अभी कर लेता हूँ इसको 800 बाय 800, ठीक। अच्छा, आगे आ जाओ तो यहाँ पर हम काम करेंगे पिक्सल्स में। ये क्या है, ये मेजरमेंट यूनिट्स होते हैं। जैसे आपने फिज़िक्स वगैरह में पढ़ा होगा कि भाई किसी भी चीज़ को मेजर करने का एक यूनिट होता है। जैसे अगर आपको लिक्विड को मेजर करना है तो उसका यूनिट होता है लीटर। इसके अलावा और भी फर्दर बहुत सारे यूनिट्स होते हैं हर चीज़ को कैलकुलेट करने के। यहाँ पर हम काम करेंगे किसके ऊपर, पिक्सल्स के ऊपर। अच्छा, नीचे अगर हम आ जाएँ तो यहाँ पर आपको ओरिएंटेशन दी हुई है, एक होती है पोर्ट्रेट और सेकंड होती है लैंडस्केप। पोर्ट्रेट क्या होती है, पोर्ट्रेट हर वो चीज़ होती है जिसकी हाइट ज़्यादा हो बनिस्बत विड्थ के, और लैंडस्केप हर वो चीज़ होती है जिसकी हाइट कम हो और विड्थ ज़्यादा हो। विड्थ कितनी ज़्यादा हो, विड्थ ज़्यादा हो बनिस्बत हाइट के, मतलब हाइट कम हो विड्थ ज़्यादा हो तो वो चीज़ कहलाएगी लैंडस्केप, और अगर हाइट ज़्यादा है विड्थ कम है तो वो चीज़ कहलाएगी पोर्ट्रेट, ठीक है। मैं अभी आपको यहाँ से क्लियरली दिखा भी दूंगा, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पर एक चेक दिया हुआ है जो कि लिखा हुआ है आर्ट बोर्ड। इसका क्या काम है, इसका फर्दर अभी हम इसको छोड़ देते हैं, इसको आगे डिस्कस करेंगे क्या है या किस लिए, सही। नीचे अगर हम आ जाएं तो रेजोल्यूशन, रेजोल्यूशन मैं आपको बता कर आया था रेजोल्यूशन क्या होती है, और हमने ये भी डिस्कस किया था कि डिफ़ॉल्ट Photoshop की रेजोल्यूशन कितनी होती है, 72, ठीक है। और मैंने आपको ये भी बताया था कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में कितनी रेजोल्यूशन यूज़ होती है और प्रिंट मीडिया में कितनी रेजोल्यूशन यूज़ होती है। तो अगर आज की क्लास से आप लोग नए आए हों तो आप प्लेलिस्ट में जाके इसकी प्रीवियस क्लासेस को देख सकते हैं। और रेजोल्यूशन हमेशा हम लोग रखेंगे किस पे, पिक्सल्स पर इंच, सेंटीमीटर नहीं इंच, ठीक है। इसके अलावा कलर मोड्स हम लोग पढ़कर आए थे, 5 colour modes, bitmap, grayscale, R G B, C M Y K और लैब कलर। फिलहाल अभी हम लोग काम करेंगे आर जी बी पे। फर्दर जब हम लोग आगे चलते रहेंगे तो bitmap, grayscale, lab colour, C M Y K की भी वर्किंग मैं आपको आगे डेफिनेटली समझा दूंगा। और यहाँ पर अगर हम बात करें 8 बिट्स, तो यहाँ पर वैसे तो आपको और भी आर्किटेक्चर्स दिए हैं, लेकिन हम लोग यहाँ से यूज़ करेंगे 8 बिट, क्योंकि जितनी भी तकरीबन पिक्चर्स होती हैं वो 8 बिट पर ही डिपेंड करती हैं। नेक्स्ट अगर आप आगे आ जाओ तो आपको ऑप्शन दिया हुआ है बैकग्राउंड कंटेंट्स, ठीक है, और ये हुआ हुआ है कस्टम। इसके अलावा अगर आप इसके ड्रॉप डाउन पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे, जैसे white, black, background colour, transparent और कस्टम। अच्छा, अगर पुराने वर्जन्स की बात करें तो वहाँ पर हमारे पास कुछ एक दो ऑप्शन ही होते थे, जैसे कि वाइट, बैकग्राउंड कलर या ट्रांसपेरेंट, ठीक है। इनसे क्या होगा, ये आपको ये डिफाइन कर रहे हैं कि जब आप लोग अपना वर्किंग एरिया लोगे उसका कलर किस तरह का आना चाहिए। अगर आप क्या करते हो, लेट से मैं यहाँ से कर लेता हूँ कस्टम, कैसा चाहिए मुझे, मैंने कहा भाई मुझे जो चाहिए वो कुछ इस तरीके का कलर होना चाहिए मेरे वर्किंग एरिया का। तो अब जब मैं यहाँ से क्रिएट करूँगा, अच्छा कुछ इसकी एडवांस ऑप्शंस हैं एक दो, ये, ये भी फ़िलहाल हम लोग नहीं पढ़ ले, इनको छोड़ देते हैं, एडवांस है बिकॉज ये अभी हम लोग बेसिक में। सिंपल मैंने कर दिया क्रिएट, ठीक है। हाइट विड्थ दे दी, पिक्सल्स, ओरिएंटेशन सेट कर ली मैंने, रेजोल्यूशन, उसका unit, mode, 8 bit, colour मैंने रखा फ़िलहाल ये कस्टम कर रहा हूँ क्योंकि मैं मैंने क्रिएट कर दिया। ये देख यहाँ पर जो ये वर्किंग एरिया आ रहा है ये किस कलर का आया जो मैं वहाँ पर देकर आया था, ठीक है। अगर मैं इसको यहाँ से क्लोज कर देता हूँ, क्लोज करने के बाद अगेन मैं यहाँ से क्रिएट करता हूँ, क्रिएट करने के बाद यहाँ से मैं जो कलर रखूँगा, जैसे मैं फ़िलहाल यहाँ से रख रहा हूँ वाइट, मुझे वाइट चाहिए, देखें ये ऑटोमेटिक वाइट हो गया, क्रिएट कर दें। आपके पास अब जो वर्किंग एरिया आएगा वो आएगा वाइट। अच्छा, वर्किंग एरिया Photoshop के वर्किंग एरिया को कहते हैं कैनवस। इसका interface देख लेते हैं हम लोग। सबसे पहले आपको पता है लोगो आ रहा है, ये मेन्यू बार आ रही है, और ये जो बार है सेकंड बार, इसे कहते हैं ऑप्शन बार या प्रॉपर्टीज़ पैनल। अगर आप लोग आ जाओ लेफ्ट साइड पे तो यहाँ पर आपके पास आ रही है टूल बार या टूल बॉक्स, जिसे आप इस तरह से सिंगल कॉलम कर सकते हो या डबल कॉलम कर सकते हो। मैं ज़्यादातर यूज़ करता हूँ डबल कॉलम में, तो आप अपने मुताबिक इसको सेट करवा सकते हो, ठीक है। इसके अलावा ये जो है ये है आपका कैनवास वर्किंग एरिया, इसको आप आगे पीछे मूव भी कर सकते हो या सिंपल मेरी रिकमेंडेशन ये रहेगी कि आप इसको ऐसे ही लगा के रखो। अच्छा, ये हटेगा कैसे या लगेगा कैसे, सिंपल आप यहाँ आ जाओ जहाँ पर आपका नाम दिया हुआ है आपके कैनवास का, और आपको यहाँ पे बताया हुआ है कौन सा कलर मोड आपने लिया हुआ है, और यहाँ पर आपको ये बताया हुआ है कि आपने कितने परसेंट जूमिंग करी हुई है, ठीक है। सिंपल यहाँ से इसको क्लिक करके रखो और ऐसे ड्रैग करवाओ, ये ऐसे बाहर आ जाएगा, ठीक है। और जब आपको इसको दोबारा सेट करना हो आप इस तरह से इसको मूव करो, और जब आपके पास ये ब्लू ब्लू हाईलाइट आए तो समझ लो आपका कैनवास सेट हो जाएगा दोबारा वहीं पर जहाँ था, ठीक है। इसके अलावा अगर आप इस तरफ आ जाओ राइट साइड पे, तो यहाँ पर आपको बहुत सारे पैनल्स देखने को मिल जाएंगे जिन्हें आप इजीली अपनी मर्ज़ी के मुताबिक आगे पीछे मूव वूव करवा सकते हैं। जैसे कुछ इस तरह से आप इनको अपनी मर्ज़ी के मुताबिक अरेंज कर सकते हैं, एक दूसरे के अंदर घुसा सकते हैं, चिपका सकते हैं, अलग कर सकते हैं, ये सब आप लोग इजीली कर सकते हो, ठीक है। जैसे मैंने कहा भाई ये आना चाहिए इसके साथ, देखें ये दोनों साथ हो गए। ऐसे ही मैंने कहा ये आना चाहिए इसके अंदर, ये आ गया। अच्छा, साथ करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, देखें ये जो ब्लू ब्लू हाईलाइट आ रही है यहाँ पर आपको ड्रैग करना पड़ेगा और ड्रॉप करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये इसके साथ कंबाइन हो जाएगा। अगर आप ऐसा चाहते हैं कि भाई इसके साथ कंबाइन ना हो, जैसे ये आ रहे हैं ना लर्न और एडजस्टमेंट, इस तरह से आए, तो आप सिंपल क्या करो, अपने पैनल को मूव करवाओ और यहाँ नहीं यहाँ ला के छोड़ो। देखो पूरा रेक्टेंगल एरिया एक हाईलाइट हो रहा है ब्लू कलर से, ठीक है। तो यहाँ ला के इसको छोड़ दो, ये कंबाइन हो जाएगा। इस तरह से आप अपनी मर्ज़ी से इसको सेट कर सकते हो, हर चीज़ इसकी मूव करवा सकते हो आप इजीली, ठीक है। यहाँ से आप जो भी इसको मूव वूव करवाना चाहो और अपनी मर्ज़ी का इसको वर्किंग एरिया interface बना सकते हो, ठीक है। इसी तरीके से आप अपनी मर्ज़ी का एक interface बना सकते हो Photoshop पे, ठीक है। और सिंपल आपको ये करना होगा उसको बनाने के लिए कि जैसे आपको जो चीज़ जहाँ पर चाहिए वो आप सेट कर लो। सेट करने के बाद फिर आप क्या करोगे, पहले मैं इसको सेट कर लेता हूँ। जैसे मैंने कहा भाई बस ठीक है। सेट करने के बाद आप क्या करो, आपको यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, ये रहा जो कि लिखा हुआ है आपके पास चूज आ वर्क स्पेस, ठीक है। तो आप सिंपल इस पर क्लिक करोगे और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा न्यू वर्क स्पेस। इस पर क्लिक करके आप इसे सेव करके न्यू बना सकते हो। या इसके अलावा अगर आप विंडोज़ में आ जाओ, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा वर्क स्पेस और यहाँ से भी आप न्यू बना सकते हो, ठीक है। नॉर्मली जो डिफ़ॉल्ट चूज़ हुआ हुआ होता है वो एसेंशियल चूज़ हुआ हुआ होता है, जो कि अभी हम लोग यही पढ़ेंगे। इसके अलावा अगर कोई भी चीज़ जैसे गलती से आप लोगों से ये सब चीज़ें क्लोज़ हो गई, ठीक है। आप कर रहे थे कुछ ना कुछ, कुछ नया डिस्कवर करना चाह रहे थे आप, लेकिन हुआ क्या कि आपसे सब का सब डिलीट हो गया, क्लोज़ हो गया। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी। आप जाओगे विंडोज़ में, विंडोज़ में चले जाओ या यहाँ आ जाओ, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा रीसेट एसेंशियल्स। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आपके पास जो जैसा था, जहाँ था, जिस तरीके से था, सब का सब आ जाएगा, ठीक है। और फर्दर अगर आप यहाँ पर और देख लो ऑप्शंस तो आपको और भी कुछ इंटरफेसेस दिए हुए हैं, जैसे three D graphic and web, motion painting या टाइपोग्राफी या फोटोग्राफी के मुताबिक इंटरफेसेस बनाकर आप रख सकते हो। किस तरह से सेव करोगे वो मैंने आपको बता दिया। इसके अलावा मैंने ये भी बता दिया कि अगर आपके पास से यहाँ से टूल बॉक्स चला जाए या ऑप्शन बार चली जाए, पैनल चले जाए, वो आप किस तरह से लेकर आ सकते हो। अच्छा, मैं क्या चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ भाई मुझे जो है अपना एक साइज़ बनाना है और उसको सेव करवाना है। बार बार मुझे वही साइज़ रिपीट करना पड़ता है, तो वो बार बार मैं रिपीट ना करूँ। तो मैं गया न्यू, न्यू करने के बाद मैंने यहाँ पे अपनी डायमेंशन दे दी। मैंने कहा भाई 800 बाय 800 का मुझे एक साइज़ सेव करवाना है और जिसका नाम मैंने रख दिया एग्जाम्पल के तौर पर ए बी सी, ठीक है। और ये दिया हुआ आपको देखें एक आइकन दिया हुआ है सेव का, इस पर जैसे ही आप क्लिक करोगे ये बोलेगा भाई सेव प्रीसेट, प्रीसेट डॉक्यूमेंट का नाम क्या होना चाहिए। मैंने कहा इसका नाम रख दो आप A B C, save preset. और ये अब आपको कहाँ मिलेगा, आपके सेव्ड में ये रहा, ठीक है, 800 बाय 800 72 रेजोल्यूशन का। अगर आपको ये नहीं चाहिए तो आप सिंपल यहाँ से ये जो, अ, रिसाइकिल बिन का आइकन आ रहा है डस्टबिन का, इस पर क्लिक कर दो, ये डिलीट हो जाएगा, सही है। अच्छा, अभी मैंने आपको ये बताया कि भाई ये जो हमारा वर्किंग एरिया है ये क्या कहलाता है, कैनवस, ठीक है। अगर मैं यहाँ से इसको क्लोज़ कर देता हूँ या एक काम करता हूँ, मैं क्लोज़ नहीं करता, आपको दिखाने के लिए मैं एक और न्यू कैनवस ले लेता हूँ। कैसे, फाइल में जाओ, न्यू, और इसकी शॉर्ट की आपको मिल जाएगी कंट्रोल एन, यहाँ से कर लो आप, या सिंपल आप कंट्रोल एन भी प्रेस करोगे तो आपके पास वही पैनल आ जाएगा। ये आपसे पूछ रहा है कि भाई क्या क्या चाहिए आपको, मैंने कहा सब सेम चाहिए, बस यहाँ से मैंने इस पर चेक लगा दिया आर्ट बोर्ड। फ़र्क क्या होगा, जैसे ही आप क्रिएट करोगे तो देखो यहाँ पर जो आपका डॉक्यूमेंट था ये था कैनवस, ठीक है, यहाँ कुछ भी नहीं लिखा हुआ आ रहा था, लेकिन जैसे ही आपने यहाँ पर आए तो यहाँ पर देखो, अगर मैं आपको ये दिखाऊं ये क्या है, इसको अभी छोड़ दो फिलहाल, यहाँ पे बैकग्राउंड आ रहा है और ये कलर आ रहा है वाइट, ठीक है। ऐसे ही अगर मैं यहाँ आ जाऊँ, देखो यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है लेयर वन और ये क्या है, आर्ट बोर्ड। तो ये आपका आर्ट बोर्ड बन जाएगा, ये कैनवस नहीं रहा, ये आर्ट बोर्ड बन गया। वो जो मैंने आपको कहा था ना कि अभी उस चेक को छोड़ दो, आगे बताऊंगा, वो मैंने इसलिए नहीं बताया था क्योंकि पहले आपको कैनवस ही नहीं पता था। अब आपको कैनवस पता है कि Photoshop का वर्किंग एरिया क्या होता है, कैनवस, जिस पे हम लोग इंशाअल्लाह।
आगे की क्लास में वर्किंग करने वाले हैं। तो उम्मीद करता हूँ आज की क्लास आपको अच्छी लगी होगी, जिसमें हमने Photoshop का interface कवर किया, वर्किंग एरिया कवर किया और वर्क स्पेस देखा और उसके कैनवस की कुछ सेटिंग्स देखी। उम्मीद करता हूँ आज की क्लास आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन लाजमी प्रेस कीजिएगा ताकि नई आने वाली क्लासेस की नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुँच सके और आप उन्हें देख के सीख के वर्किंग कर सकें। तो आज के लिए इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में नए क्लास के साथ, नई शॉर्ट कीज़ के साथ, नए असाइनमेंट के साथ, नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अपने इस चैनल का ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।